दिल्ली NCR में आने वाले दिनों में बीशन गर्मी का सामना करना पड़ेगा भारती मौसम विज्यान विभाग IMD ने 13 मई से 15 मई के दौरान दिल्ली में लूच चलने की आशंगा जताई है और येलो अलट भी जारी कर दिया है वही 16 मई को थोड़ी राहत मिल सकती है क्योंकि आसमान में हलके बादल चाने की उमीद है इस से पहले 11 और 12 मई को मौसम साफ रहने के साथ तेज धूप निकलेगी और अधिक्तम तापमान 40 से 42 जबके नियूंतम तापमान 28 से 29 डिगर सेलसियस तक रह सकता है इस दोरान गर्मी के सामाने रहने की संभावना है मंगलवार की बात करें तो गर्मी के तेवर थोड़े नरम रहे और अधिक्तम तापमान सामाने के करीब रहा हाला कि नियूंतम तापमान सामाने से अधिक ही दर्ज किया गया दिल्ली में मंगलवार को अधिक्तम तापमान समानने से 3 डिग्री जादा 28 डिग्री और अधिक्तम तापमान समानने के बराबर ही 49.5 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड हुआ हवा में नमीक अस्तर 45-61 प्रतिशत तक रहा वहीं दिल्ली में आज यानि बुद्वार को अधिकतम ताफमान 40 अन्यूंत्म ताफमान 28 डिगरी सेल्सियस रहने की संभावना है और मौसम साफ रहने का नुमान है वही नॉईडा की बात की जाये तो नॉईडा में आज वुदवार को अधिक्तम तापमान चैयालीस दश्टम लव एक देगरी सैल्सियस और नियूंतम तापमान तैयालीस दश्टम लव आट डेगरी सैल्सियस रहने का नुमान है और मौसम साफ बना रहेगा वही गुरू ग्राम का अधिक्तम तापमान 43 और नियुतम तापमान 29 डिग्री रह सकता है और आस्मान साफ रहेगा यहां भी वही केंद्रिय प्रदूशन नियंतरन बोर्ड के अनुसार वुद्वार की सुबा दिनली का वायू गुणवत्त सूच का यानि की AQY मध्यम शेडी में रिकॉर्ड हुआ है और 139 रिकॉर्ड हुआ वही नुएडा में AQY 140 जबकि गुरू ग्राम में 142 रिकॉर्ड किया गया है ब्यूट पोर्ड मार्केट टाइम्स टीवी झायल किया गिक। झायल